Karnataka की बात करते हैं, जहां पर 10 मई को चुनाव होना है और यहां पर विधानसभा चुनाव की तारीख आते के साथ ही चुनाव से ठीक पहले बसवराज बोम्मई सरकार ने मुसलमानों को दिया गया जो चार फीसद आरक्षण था वो वापस ले लिया था, उसे लिंगायत और वोक्कालिगा समुदाय को दे दिया था। अब बीजेपी कर्नाटक में एक भव्य राम मंदिर भी बनवाने जा रही है। कांग्रेस का यह आरोप है कि बीजेपी हिंदू, मुस्लिम और राम मंदिर के सहारे विधानसभा चुनाव में ध्रुवीकरण करने की कोशिश कर रही है।
ये एनिमेशन उस भव्य राम मंदिर का है जो बनने के बाद राम देवरा बेट्टा यानी हिल ऑफ लॉर्ड रामा में दिखेगा। बेंगलुरु से तकरीबन 55 किलोमीटर दूर रामनगर की उन्हीं पहाड़ियों में जहां कभी शोले फिल्म की शूटिंग हुई थी। रामदेवरा बेट्टा में पहले से ही राम मंदिर है। 350 सीढ़ियां चढ़कर यहां पहुंचा जा सकता है। कांग्रेस राम मंदिर बनाने की बीजेपी की इस कवायद को वोट बैंक की राजनीति से जोड़कर देख रही है।
Ram Mandir is already built in Ayodhya.
Ayodhya में राम मंदिर बन गया ना, अब क्या? पहले बीजेपी यहाँ खुद को ठीक करे।
BJP office first, then Ram Mandir.
Congress party Ram in Ram Janmabhoomi also they don't want Ram temple.
Congress party तो ये भी नहीं चाहती कि राम जन्मभूमि में राम मंदिर बने।
It is not only that
वो चाहते ही नहीं कि कहीं भी राम मंदिर बने। ये बात आस्था, भावनाओं और आध्यात्म की है। ये जगह बहुत ही पूजनीय है।
respected and highly worshipped.
एक तरफ राम मंदिर तो दूसरी तरफ किसी न किसी बहाने 4% मुस्लिम कोटा खत्म करने की चर्चा करना बीजेपी के बड़े नेता नहीं भूलते।
ಇದರಿಂದ ನಾನು ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಮುಸ್ಲಿಂ ಬಂಧುಗಳು ಹೇಳಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೇನೆ, ಮುಸ್ಲಿಂ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಅನ್ಯಾಯ ಮಾಡಿಲ್ಲ ನಾವು.
मुसलमानों के साथ किसी तरह की नाइंसाफी नहीं हुई है। अब आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग के तहत उन्हें आरक्षण मिलेगा। धर्म के आधार पर आरक्षण ठीक नहीं है।
ಧರ್ಮದ ಆಧಾರದ ಮೇಲೆ ಮೀಸಲಾತಿ ಕೊಡೋಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ.
सत्तारूढ़ बीजेपी के खिलाफ कांग्रेस भ्रष्टाचार को यहां मुद्दा बना चुकी है। ऐसे में कांग्रेस और जेडीएस के खिलाफ मुद्दे तलाशती बीजेपी मुस्लिम रिजर्वेशन की समाप्ति के साथ-साथ कर्नाटक में राम मंदिर के निर्माण के सहारे वोटर्स को लुभाने की कोशिश में जुटी है। बेंगलुरु से कैमरामैन गोविंद मूर्ति के साथ निहाल किदवई, NDTV India.